Hello student, standard 8, 15.1.2, a pie graph or a circle graph. Pie graph is used to compare parts of a whole, right? तो एक होल है, उसके जो पार्ट्स हैं उसको कंपेयर करने के लिए हम pie graph का यूज़ करते हैं। सर्कल रिप्रेजेंट्स द होल, पूरा जो सर्कल है वो होल को रिप्रेजेंट करता है। 15.3 is a pie graph. It shows the percentage of viewers watching different types of TV channels, right? तो जो फिगर बताई है वो different types of TV channels, तो उसके जो व्यूअर्स हैं वो कितने परसेंटेज क्या देखते हैं वो बता रहा है। 15% जो है न्यूज़ देखते हैं, 10% इंफॉर्मेटिव देखते हैं, 25% स्पोर्ट्स देखते हैं और 50% एंटरटेनमेंट देखते हैं। Then histogram. Histogram is a bar graph that shows data in intervals, right? Histogram एक बार ग्राफ है जो डेटा को इंटरवल में बताता है। It has adjacent bars over the intervals, right? तो एक दूसरे के बाजू में ही बार्स होते हैं इंटरवल में, histgram में। The histogram in figure 15.4 illustrates, illustrates the distribution of weights of 40 persons of locality. तो जो histgram है फिगर में दिया है वो distribution of weights of 40 persons of locality बता रहा है, राइट। तो नंबर ऑफ पर्सन्स, 4 पर्सन्स जो है वो 40 टू 45 केजी वाले हैं, राइट। तो नंबर ऑफ पर्सन्स यहाँ सीधे बताया है, राइट, और यहाँ पर उनके वेट बताए हैं। तो 4 पर्सन्स वो 40 टू 45 केजी के हैं, 12 पर्सन्स जो है वो 45 टू 50 के अंदर बताया है, राइट। देन 50 टू 55 के अंदर 13% बताया है, ओके। उसके बाद आगे 55 टू 60 उसमें कितने परसेंट है, 6, ओके। 55 टू 60 में 6 परसेंट है। देन 60 टू 65, 60 टू 65 में 7 परसेंट है, 5 परसेंट है। और 65 टू 70 में कितने परसेंट है वो हमें नहीं बताया, तो 60 टू 65 तक बताया है, ओके।
There are no gaps between bars because there are no gaps between the intervals, right. तो इंटरवल में गैप नहीं है इसलिए बार के बीच में भी गैप नहीं है। जहाँ एक इंटरवल ख़त्म होता है वहीं से दूसरा चालू होता है, नो गैप। 50 से यहाँ एंड, यहाँ 50 से स्टार्ट, यहाँ 55 से एंड है तो यहाँ 55 से स्टार्ट है, यहाँ 60 से एंड, यहाँ 60 से स्टार्ट हो रहा है, तो गैप नहीं है इसलिए बार के बीच में भी गैप नहीं है, बराबर। इंटरवल में गैप नहीं है इसलिए बार में गैप नहीं है। What is the information that you gather from this histogram, try to list them out, right. तो इंफॉर्मेशन आपको histgram से क्या मिली तो इसको आप लिस्ट आउट कीजिए, राइट। तो कितने केजी में कितने परसेंट के कितने कितने केजी है वो ये हमें इंफॉर्मेशन दे रहा है। तो 12 परसेंट जो है forty to forty five to fifty में है, 13% जो है fifty to fifty five K G के है, 6% जो है fifty five to sixty K G के है, 5% जो है वो sixty to sixty five K G के है। Then 15.1.4 line graph, okay, वो नेक्स्ट वीडियो में करेंगे।